नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। aam aadmi party के विधायक amanatullah khan की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अब amanatullah khan पर CBI मुकदमा चलाने जा रही है और इसकी अनुमति जो है नए उपराज्यपाल ने दे दी है। विनय सक्सेना ने इसकी अनुमति दे दी है। आखिर कौन सा मामला है जिसे लेकर amanatullah khan की मुश्किलें बढ़ रही है और साथ ही साथ उपराज्यपाल का इसमें क्या कुछ रोल है, इसके बारे में हम जरा विस्तार से समझ लेते हैं। बता दें आपको कि aam aadmi party के विधायक amanatullah khan पर CBI मुकदमा चलाने जा रही है। उपराज्यपाल ने केंद्रीय जांच एजेंसी को इसकी अनुमति भी दे दी है। मामला दिल्ली वक्फ बोर्ड में हुई नियुक्तियों में अनियमितता से जुड़ा हुआ है। बता दें आपको, उपराज्यपाल ने विधायक amanatullah khan और बोर्ड के तत्कालीन मुख्य कार्यकारी अधिकारी महबूब आलम के खिलाफ केस चलाने की अनुमति दे दी है। इन दोनों पर नियमों से छेड़छाड़, पद का दुरुपयोग और सरकारी खजाने को वित्तीय नुकसान पहुंचाने का आरोप है। बताया जा रहा है कि उपराज्यपाल ने भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 की धारा 19 और दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 197 के तहत केस चलाने की अनुमति प्रदान की है। ये मामला 2016 में प्रकाश में आया था। दिल्ली सरकार के राजस्व विभाग के एसडीएम यानी मुख्यालय ने नवंबर 2016 में शिकायत दर्ज कराई थी कि वक्फ बोर्ड के तत्कालीन अध्यक्ष amanatullah khan ने स्वीकृत और गैर स्वीकृत पदों पर मनमाने तरीके से नियुक्तियां की है। CBI ने इस मामले की विस्तार से जांच की, जिसमें बताया जा रहा है कि आपराधिक कृत्य के सबूत जांच एजेंसी को मिले हैं। मई 2022 में CBI ने उपराज्यपाल से केस चलाने की मंजूरी मांगी थी। CBI की छानबीन में पाया गया कि amanatullah khan ने महबूब आलम से मिलकर अपने अधिकारों का दुरुपयोग किया था और नियमों की अनदेखी भी की थी। इसमें हजारों लोगों की योग्यता की अनदेखी की गई थी और इस अपने चहेते को नौकरी दी गई थी। इसके अलावा सरकारी खजाने को भी भारी नुकसान पहुंचाया गया था। बता दें कि नियुक्ति प्रक्रिया पारदर्शी और निष्पक्ष होती तो योग्य लोगों को रोजगार मिल सकता था। CBI की छानबीन के अनुसार amanatullah khan और महबूब आलम ने ऐसा कर समानता और अवसर के अधिकार की मूलभूत सिद्धांत का उल्लंघन किया था। सूत्रों का कहना है कि CBI जांच में amanatullah khan और आलम के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 की धारा तेरह एक डी और धारा तेरह दो के तहत आईपीसी 1860 की धारा 120 बी के तहत कोर्ट में केस जलाने का केस चलाने का पर्याप्त सबूत मिला है। सूत्र ये भी बताते हैं कि राजभवन को जो फाइल भेजी गई उसमें amanatullah khan और महबूब आलम के प्रथम दृष्टता दोषी पाए जाने के पुख्ता सबूत मिले हैं। उपराज्यपाल ने उसी फाइल के आधार पर CBI को मुकदमा चलाने की अब मंजूरी दे दी है। उपराज्यपाल VK Saxena यानी विनय सक्सेना ने aam aadmi party के विधायक और दिल्ली वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष amanatullah khan के खिलाफ 2016 में दर्ज अवैध नियुक्तियों के मामले में उनके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए CBI की मंजूरी दे दी है। आधिकारिक सूत्रों के रविवार को यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि वक्फ बोर्ड के तत्कालीन सीईओ महबूब आलम के खिलाफ नियमों, विनियमों और कानून में जानबूझ जानबूझकर और आपराधिक उल्लंघन और पद के दुरुपयोग और सरकारी खजाने को वित्तीय नुकसान पहुंचाने सहित अपराधों के लिए अभियोजन की मंजूरी दी गई है। बता दें आपको कि दिल्ली सरकार के राजस्व विभाग के उप विभागीय मजिस्ट्रेट मुख्यालय ने नवंबर 2016 में दिल्ली वक्फ बोर्ड के विभिन्न मौजूदा और गैर मौजूदा पदों पर खान द्वारा मनमाने और अवैध नियुक्तियों का आरोप लगाते हुए एक शिकायत दर्ज की थी। सूत्रों ने कहा कि CBI ने एक मामला दर्ज किया था और जांच की थी जिसमें पर्याप्त अभियोजन योग्य सबूत सामने आए थे, जिसके बाद उन्होंने एलजी से अभियोजन की मंजूरी मांगी थी। उन्होंने कहा कि CBI ने इस साल मई में अपना अनुरोध पेश किया था। बता दें कि दिल्ली वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष amanatullah khan पर उनके सहयोगियों ने ही भ्रष्ट होने जैसे गंभीर आरोप लगाए थे। बता दें कि दिल्ली वक्फ बोर्ड के सात में से चार सदस्यों ने उप मुख्यमंत्री कार्यालय में amanatullah khan के खिलाफ अवमानना का नोटिस दिया था, जिसमें उन पर भ्रष्टाचार, अवैध तरीके से भर्ती करने और मनमानी करने के आरोप लगाए थे। चारों सदस्यों ने अवमानना नोटिस पर फैसला करने के लिए उस वक्त के उपराज्यपाल से 18 दिनों के भीतर वक्फ बोर्ड की एक बैठक बुलाने की भी गुजारिश की थी। ओखला से विधायक amanatullah khan ने अपने ऊपर लगाए गए सभी आरोपों को उस वक्त गलत बताया था। amanatullah khan ने कहा था कि उन्हें बेईमान कहने वाले लोग खुद ही भ्रष्ट हैं, उनके पास उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं है। Congress के पूर्व सांसद और दिल्ली वक्फ बोर्ड के सदस्य परवेज हाशमी ने कहा कि amanatullah khan के खिलाफ जिन चार सदस्यों ने अवमानना का नोटिस दिया है, उनमें से दो को aam aadmi party की दिल्ली सरकार ने ही नियुक्त किया है।
अविश्वास प्रस्ताव नोटिस पर हाशमी के अलावा चौधरी शरीफ अहमद, जिया सुल्ताना और नईम फातिमा काजमी के हस्ताक्षर भी किए गए थे। ऐसे में आपको बता दें कि aam aadmi party के विधायक amanatullah khan की मुश्किलें बढ़ने वाली है। जहांगीरपुरी में जिस तरीके से बुलडोजर द्वारा कार्रवाई देखने के लिए मिली थी, उस वक्त भी amanatullah khan ने बहुत ही ज्यादा प्रदर्शन किया था। उन्हें कोर्ट, उन्हें जो है पुलिस द्वारा बैड कैरेक्टर यानी बीसी भी घोषित किया गया था, जिसके बाद उनकी तरफ से काफी बयानबाजी की थी, की गई थी। उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार भी किया था। उनकी पत्नी ने उनकी हत्या की जो है बताई थी कि साजिश भी हो सकती है। बहुत सारी बयानबाजी की गई थी। काफी ज्यादा जो है उस वक्त भी जहांगीरपुरी का मामला लेके बवाल देखने के लिए मिला था। लेकिन अतः आपको बता दें कि amanatullah khan अपने काम से बाज नहीं आए और लगातार जो है इसी तरीके के जो कृत्य है वो करते रहे हैं। वैसे में amanatullah khan यानी aam aadmi party के विधायक की मुश्किलें बढ़ने वाली है, क्योंकि पुलिस नहीं अब CBI मुकदमा उन पर चलाने जा रही है। CBI का मुकदमा चलेगा aam aadmi party के विधायक amanatullah khan पर, क्योंकि और इस चीज की अनुमति उपराज्यपाल ने केंद्रीय जांच एजेंसी को दे दी है। मामला दिल्ली वक्फ बोर्ड से जुड़ा हुआ है, उसमें नियुक्तियों में अनियमितता से जुड़ा हुआ मामला है, जिसे लेकर उपराज्यपाल ने विधायक amanatullah khan और बोर्ड के तत्कालीन मुख्य कार्यकारी अधिकारी महबूब आलम के खिलाफ केस चलाने की अनुमति जो है दे दी है। बता दें इन दोनों पर नियमों से छेड़छाड़, पद का दुरुपयोग और सरकारी खजाने को वित्तीय नुकसान पहुंचाने का आरोप है। बताया जा रहा है कि उपराज्यपाल ने भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 की धारा 19 और दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 197 के तहत केस चलाने की अनुमति प्रदान की है। यह मामला 2016 में जो है सामने आया था। दिल्ली सरकार के राजस्व विभाग के एसडीएम यानी मुख्यालय ने नवंबर 2016 में शिकायत दर्ज कराई थी कि वक्फ बोर्ड के तत्कालीन अध्यक्ष amanatullah khan ने स्वीकृत और गैर स्वीकृत पदों पर मनमाने तरीके से नियुक्ति की है। CBI ने इस मामले की विस्तार से जांच की, जिसमें बताया जा रहा है कि आपराधिक कृत्य के सबूत जांच एजेंसी को मिले हैं। मई 2022 में CBI ने उपराज्यपाल से केस चलाने की मंजूरी मांगी थी। CBI की छानबीन में यह भी पाया गया कि amanatullah khan ने महबूब आलम से मिलकर अपने अधिकारों का दुरुपयोग किया था और नियमों की अनदेखी भी की थी। इसमें हजारों लोगों की योग्यता की अनदेखी की गई थी और अपने चहेते को नौकरी दी गई थी। इसके अलावा सरकारी खजाने को भी भारी नुकसान पहुंचाया गया था। नियुक्ति प्रक्रिया पारदर्शी और निष्पक्ष होती है तो योग्य लोगों को रोजगार मिलता, लेकिन CBI की छानबीन के अनुसार amanatullah khan और महबूब आलम ने ऐसा कर समानता और अवसर के अधिकार के मूलभूत सिद्धांत का उल्लंघन किया है और यही कारण है कि CBI अब इन पर जांच बिठाने के लिए तैयार है और एलजी ने इसकी अनुमति भी दे दी। ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि ये पूरा मुद्दा क्या है, क्यों aam aadmi party के विधायक amanatullah khan की मुश्किलें बढ़ने वाली है, क्या उनका रोल है, किस तरीके से Delhi LG की तरफ से उन पर CBI की जांच की अनुमति भी दे दी गई है। तो ऐसे में आपने ये पूरा मामला बड़े विस्तार से जान और समझ लिया है और अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।